नमस्कार, एक और नया वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बन रहे घर का अब तक का पूरा काम दिखाऊंगा और साथ में इस घर को बनाने में अब तक टोटल कितना रुपये का खर्चा लगा है इसके बारे में भी आप लोग को पूरा जानकारी देना चाहता हूं। तो अगर आप भी अपने लिए घर बना रहे हो या फिर घर बनाने का प्लानिंग कर रहे हो, इस 40 फीट बाई 45 फीट में बनता हुआ घर का पूरा काम को देखिए, साथ साथ कितना रुपया खर्चा आया है इसके बारे में भी जानिए। इससे आपको अपना बनने वाले घर के लिए बहुत सारा आइडिया लग सकता है। तो चलिए पार्ट वाइज देखते हैं कि आखिर इस घर को किस तरीके से बनाया गया है और कितना रुपये का खर्चा आया है। दोस्तों, इस 45 फीट बाई 40 फीट में बनते हुए घर का सबसे पहले बात करेंगे कि आखिर इसका फर्श का लेवल क्या रखा गया है। तो देख सकते हो ग्राउंड के लेवल से लगभग ढाई से तीन फीट के आसपास में ऊंचा में इस घर के लिए डीपीसी किया गया है और उसी लेवल पे इस घर का फर्श का काम है वो किया जाना है। आप इजीली यहाँ पे देख सकते हो सामने की तरफ पोर्टिको है, इसके बारे में भी आपको बताऊंगा, दिखाऊंगा किस तरीक़ा से यहाँ पे काम किया गया है, घर के अंदर भी चलकर दिखाऊंगा। लेकिन पहले मैं आपको डीपीसी और जो इस घर के लिए ग्राउंड बीम का प्रयोग किया गया है इसके बारे में बताना चाहता हूँ। तो ये जो आप देख रहे हो, ये जो लेवल है ये डीपीसी का लेवल है। डीपीसी का काम यहाँ पे किया गया है, यानी कि जो घर का फर्श होगा वो इसी लेवल पे होगा। डीपीसी क्या है, थोड़ा नज़दीक चलते हैं और देखते हैं। देखिए यहाँ पे आप ढाई से तीन इंची के आसपास का मोटाई वाला बिना सरिया का यहाँ पे कास्टिंग किया गया है कंक्रीट के द्वारा, और इसे इसलिए किया गया है ताकि जो घर का नीचे का नमी है वो ऊपर की तरफ ट्रांसफ़र ना हो जाए। इस नमी है उसको रोकने के लिए डीपीसी का प्रयोग है वो किया जाता है। इसके नीचे की तरफ देखिएगा तो ग्राउंड के लेवल पे यहाँ पे ग्राउंड बीम भी प्रोवाइड किया गया है। इसका साइज़ का बात किया जाए तो 9 इंच बाई 9 इंच का यहाँ पे बीम का प्रयोग किया गया है, मतलब 9 इंच डेप्थ है और इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है टॉप, उसको भी 9 इंच का ही रखा गया है। अगर बात किया जाए कि कितना सरिया लगाया गया बीम में, तो बीम में 4 सरिया का प्रयोग किया गया है। 12 एम एम का, याद रहे कभी भी 12 एम एम से कम जो साइज़ वाला सरिया है उसका इस्तेमाल आपको बीम में नहीं करना है। तो आपने देखा कि किस तरीके से बीम और डीपीसी का काम किया गया है। अब चलते हैं कॉलम का, कॉलम का काम को देखते हैं कि कैसे काम किया गया। तो देखिए कि अच्छे फिनिशिंग के साथ में यहाँ पे कॉलम का काम को किया गया है, ये आप देख सकते हो। थोड़ा नज़दीक ले जाकर चलता हूँ और दिखाता हूँ कि कैसे इसका काम किया गया है। अगर बात कर लिया जाए इस बनते हुए कॉलम का जो साइज़ है उसका, तो देख सकते हो कि इस कॉलम को 9 इंची बाई 9 इंची का रखा गया। मतलब ये पार्ट का बात किया जाए ये फेस का तो 9 इंच और ये फेस का बात किया जाए तो 9 इंच, मतलब स्क्वायर कॉलम 9 इंच बाई 9 इंच का इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है।
इसके साथ में बात किया जाए कि कितना सरिया का प्रयोग किया गया है कॉलम में, तो प्रत्येक कॉलम का साइज देखिए सेम है और चार चार सरिया का प्रयोग किया गया है प्रत्येक कॉलम के लिए। आप यहाँ पे आसानी के साथ देख भी सकते हो। साइड व्यू का बात कर लिया जाए घर का, तो देख सकते हो तीन यहाँ पे छोटा छोटा आपको खिड़की नज़र आ रहा है, जो कि इस घर के लिए वेंटिलेटर है, टॉयलेट और बाथरूम के लिए। और पीछे की तरफ बॉक्स विंडो यहाँ पे इस्तेमाल किया जा रहा है। हालांकि छत के ऊपर में आने वाला दिन में आपको सुंदर सा पैरापेट वाल का काम भी नज़र आएगा। उसके बाद इस घर का जो लुक है वो बढ़ने वाला है। अब चलते हैं जल्दी से इस घर का फ्रंट की तरफ और देखते हैं कि फ्रंट में आखिर किस तरीक़ा से काम किया गया है। तो देखिए यहाँ पे राउंड शेप का कुछ काम आपको नज़र आता है और इस जो सारा प्रोसेस आप देख रहे हो सामने की तरफ एक्स्ट्रा, उसे पोर्टिको बोला जाता है। पोर्टिको एक सुंदर से आप निर्माण किया जा रहा है। इसे आप स्क्वायर शेप में बना सकते हो, राउंड शेप में भी बना सकते हो। यहाँ पे लगभग तेरह फीट का डाया लेते हुए गोलाकार यहाँ पे काम है वो किया जा रहा है। आप इजीली यहाँ पे देख सकते हो नौ इंच बाई नौ इंच का ही बीम यहाँ पे उपयोग किया गया है स्क्वायर शेप में। और जो ये कॉलम है ये भी, इसका भी डाया नौ इंच का ही है, लेकिन ये सर्कुलर शेप में बनाया गया, गोलाकार शेप में यहाँ पे कॉलम का इस्तेमाल किया जा रहा है। और ऊपर में देखिए इसे बीम के द्वारा बांधा गया है, मैं अभी आगे दिखाऊंगा आपको। और दो कॉलम के सहारे सामने की तरफ जो सर्कुलर शेप का काम किया गया है उसको सपोर्ट देने के लिए यहाँ पे कॉलम दिया गया है। आपको दूर से भी दिखाऊंगा, डिफरेंट एंगल से दिखाऊंगा, घर के अंदर भी ले चलूंगा, कितना का खर्चा है यह सारा जानकारी दूंगा। लेकिन पार्ट वाइज देखिए, आप ही लोग के लिए बोल रहा हूँ, पार्ट वाइज देखिएगा, ज़्यादा कुछ सीखिएगा। सामने की तरफ साढ़े तीन फीट का छज्जा निकाला गया, उसके बाद ये गोलाकार काम आप देख रहे हो। हालांकि आने वाला दिन में यहाँ पे एक सुंदर सा गोलाकार पैरापेट वाल का काम भी आपको देखने को मिलेगा, जिसके बाद इसका सुंदरता, पोर्टिको का भी सुंदरता और घर का भी सुंदरता है वो बढ़ने वाला है। ये देख सकते हो जो गोलाकार काम अभी देख रहे हो, बिल्कुल शुरुआती दौर है। स्टेप वाइज मैं आने वाला दिन में आपको बताऊंगा कैसे काम किया गया है। साढ़े दस फीट का हाइट इस घर का छत के लिए रखा गया है, आप इजीली यहाँ पे देख सकते हो। और इसके साथ साथ सात फीट दो इंच के आसपास का हाइट में इस घर का जो लिंटल बीम है उसका काम किया गया है। आप ये आसानी के साथ देख सकते हो। चलिए मैं आपको डिफरेंट एंगल से दिखाता हूँ, फिर इस जल्दी से घर के अंदर भी चलेंगे, देखेंगे कि कैसा काम किया गया है। साथ में बता दूं कि कभी भी पोर्टिको बनाइएगा, छत के ढलाई समय लाइट और फैन के लिए आपको पॉइंट ज़रूर दिलवा देना है याद से। और इसके साथ साथ आप दाहिने तरफ देखिएगा तो इस घर के लिए सीढ़ी का निर्माण किया गया है, बिल्कुल क्लॉकवाइज सीढ़ी बनाया गया है। ये आप देख सकते हो दाहिने साइड का कॉर्नर पे ही जो सीढ़ी है उसका काम किया गया है, सीढ़ी का लैंडिंग बाहर निकाला गया है। साथ में दूसरा साइड के बात किया जाए, कुछ भी एक्स्ट्रा आपको नहीं यहाँ दिखेगा, क्योंकि ये गली जैसा जगह है वहाँ पे काम है, तो यहाँ पे ज़्यादा पैसा खर्च के कोई यहाँ पे फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि हमेशा ढका हुआ रहेगा। तो एक तरफ का फ्रंट एलिवेशन और एक तरफ का साइड एलिवेशन अगर आप ऐसा सिचुएशन में सुंदर बना देते हो, आपका घर का लुक कई गुना तक बढ़ सकता है और फालतू खर्चा करके आपको कोई फ़ायदा नहीं है। जिधर दिखेगा ही नहीं उधर पैसा पैसा खर्चा करके फ़ायदा ज़्यादा नहीं है। चलिए चलते हैं जल्दी से इस घर का फ्रंट एलिवेशन को देखते हैं, फिर इस घर का अंदर चलेंगे, देखेंगे कैसा काम किया जा रहा है, साथ में कितना रुपया का खर्चा आया है वो भी जानेंगे। तो देखिए फ्रंट व्यू कुछ इस तरीक़ा से है, लगभग बीचों बीच इस घर का पोर्टिको, दोनों तरफ से विंडो का सपोर्ट, दाहिने साइड में सीढ़ी का काम किया गया है। और चलिए अब चलते हैं बिना देर के हुए घर के अंदर देखते हैं कि अंदर में आखिर क्या क्या चीज़ आपको देखने को मिलता है। लगभग चार से साढ़े चार फीट बाई सात फीट का यहाँ पे दरवाज़ा मिलता है, उसके साथ घुसने के साथ आपको वेटिंग एरिया मिलता है, इसे आप हॉल भी बोल सकते हो। और इसके लेफ्ट साइड में इस घर के लिए किचन बनाया गया है, अभी आपको दिखाता हूँ किचन कैसे बनाया गया है। देखिए एल शेप का यहाँ पे किचन प्लेटफॉर्म का निर्माण किया गया है ढलाई के साथ। अगर आप चाहो तो बाद में इसमें मार्बल, ग्रेनाइट या टाइल्स वगैरह जो भी अपना हिसाब से आप इसमें यूज कर सकते हो। ये आपका डाइनिंग एरिया हो गया, आप देख सकते हो। उधर आपको मिला था सीढ़ी और इसके साथ मिल गया ये आपको पहला रूम। देखिए ये पहला रूम, दरवाज़ा वहाँ से, वहाँ दूसरा रूम, उसके साथ ये तीसरा रूम आपको मिल गया, ये देख सकते हो। ये चौथा रूम है और इसके साथ साथ यहाँ पे कॉमन टॉयलेट बाथरूम आपको इस रूम के लिए दिख जाता है। मतलब चार बेडरूम के साथ hall, dining area, kitchen, toilet bathroom के साथ सीढ़ी और पोर्टिको इस घर के लिए बनाया जा रहा है। एक मिडिल क्लास फैमिली के द्वारा बनाया गया ये घर है। फिनिशिंग की बात किया जाए तो देखिए ठेकेदार और मिस्त्री का एक अच्छा फिनिशिंग के साथ इस घर का जो छत है या फिर जो भी दीवार है उसका काम किया गया है। छत में भी काफ़ी अच्छा काम किया गया है, आप देख सकते हो। दीवार का बात किया जाए वो भी काफ़ी अच्छा तरीका से यहाँ पे जोड़ा गया है और इसके साथ साथ अंदर का जो दीवार है वो पाँच इंची का, जो बाहर का दीवार है वो दस इंची के साथ रखा गया है। इसमें चार बेडरूम आपको देखने को मिला था, देखिए ये भी है, वो आपको काम है वो नज़र आता है। चलिए देखते हैं कि आखिर जो इस घर के लिए अंदर और बाहर का जो दीवार है उसे किस तरीके से काम में लाया गया, फर्श किस तरीके से बनाया गया। देखिए उधर आपको तीन रूम मिलता है, उसके साथ दाहिने साइड में एक रूम मिलता है, लेफ्ट साइड में आपको मिल जाता है इस घर के लिए टॉयलेट बाथरूम। और इस घर का जो फर्श का काम है उसे आप देख सकते हो कि मिट्टी का भराई तक कंप्लीट किया गया। इसके बाद इसमें ब्रिक सोलिंग किया जाएगा, उसके बाद में फिर इसका ढलाई करते हुए जो फर्श का काम है उसे कंप्लीट किया जाना है। साढ़े दस फीट मैंने बताया कि इस घर का जो छत है उसका हाइट है सात फीट दो इंच का हाइट रखा गया है इस घर के लिए लिंटल बीम के लिए। और जो लिंटल बीम है उसको साढ़े चार इंची का ढलाई किया गया, जिसमें चार सरिया का प्रयोग किया गया है आठ एम एम का। बात आता है अब दीवार का, तो अंदर का जो दीवार है वो सिर्फ पाँच इंची का रखा गया है ताकि आधा ईंट आपका यूं ही बच जाए। अगर प्रॉपर साइज का कॉलम और बीम का प्रयोग आपने किया है आधा ईंट बचा सकते हो, अंदर में आप पाँच इंची की दीवार कर सकते हो, लेकिन बाहरी दीवार आपको हमेशा दस इंची का ही रखना चाहिए। आउटर वाल हमेशा दस इंच का, जैसे कि यहाँ पे भी किया गया है। तो आउटर वाल दस इंच, अंदर का दीवार पाँच इंच, कॉलम का साइज मैंने बताया नौ इंच बाई नौ इंच का, बारह एम एम का चार सरिया का प्रयोग।
लिंटल बीम में आठ एम एम का चार सरिया का प्रयोग, साढ़े चार इंच के आसपास का ढलाई यहाँ पे किया गया। तो इस तरीका से इस घर का जो पूरा काम है मैंने आपको दिखाया। चार बेडरूम वाला ये बनता हुआ घर है। दोस्तों अब जान लेते हैं कि आखिर इस घर को बनाने में अब तक टोटल कितना रुपए का खर्चा आया है। तो इस घर के ठेकेदार के अनुसार में इस घर को बनाने में अब तक बिल्कुल शुरुआती दौर, जैसे कि लेआउट किया गया, नक्शा बनवाया गया, इसके लिए एक्सकवेशन किया गया, खुदाई किया गया, उसके साथ जो भी मटेरियल अब तक यूज़ किया गया है, जो इसका लेबर चार्ज, सारा चीज़ को इंक्लूड करते हुए अब तक 11 लाख से लेकर 12 लाख के बीच तक खर्चा आ चुका है। तो अगर आप भी 45 फीट बाई 40 फीट में इस तरीका का घर बनाना चाहते हो तो आपको 11 से लेकर 12 लाख के बीच का एस्टिमेशन रखना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, आपको कुछ नया चीज़ देखने को मिला है और भी ऐसा ही बहुत सारा वीडियो आप देखना चाहते हो, चैनल के साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो बहुत ही जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक ले इंजीनियर प्रभात और हमारी पूरी Nirala Construction टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।